किसान भाईयों नमस्कार कैसे हम लोग आशा करते हैं आप सभी लोग कुशल मंगल मैं हो हम इस समय हैं सातनपुर मंडी फर्खाबाज आज 19 दिसंबर 2023 दिन मंगलवार मैं आपका छोटा भाई जावेद और आप देख रहा है हमारा यूटूब चैनल आज का आफर मंडी में कली जैसी मुझे आमदनी लग रही है पोड़ी सी 21 है और आलू जो है पटा भट बहुत तेजी से आज आलू भिका है और चलिए लेते हैं कुशी अपडेट के कहां तक आलू आज भिक रहा हैं पूरी अपडेट देखिएगा लाश्टक देखिएगा और अपने किस किसान साथियों में हमारी अपडेट को ज्यादे से ज्यादा शेयर कीजिएगा देखिए वाई हमारे प्यारे किसान साथियों मैं आपको दिखाता हूं पीली मट्टी का मोटा अलू है काफी बढ़िया साइस का और करर बहुत अच्छा है आलूगा है पैकड़ वाले जो है जानकाली लेंगे कितना क्या रेट क्या रेट रिखा है तुमारों है अच्छा अच्छा जाई को है किस गाओ से यहाओ यहाँ जिल्पारि लिखार रहा है बेरी नगरा से कितने लिया जाज आए तो यह आप किसान है यह लोग भी है आप लोग भी इसी इनी क्याओं से हो अच्छा अच्छा इदर आलू आरती है यह राम राम तो यह आपकी आरत प्याज तीन सो एक सट्ट विखा जाए और कुछ बेचा आपने आज खुला बेची 6500 रुपए फुला खुला 6600 रुपए यह लगी ऍदर यह देखो भाई 6600 रुपए भяж यह आज देखी भड़ा मीडियम थाっ कि शाड़े छेसो रुपए करती कुंटल कि अलू का साय थोड़ा सा और की सोता तो शायद और और यह और अच्छा दिया तो वारे लोगों गालू आई है अभी बहुत जोड़ जल लई है अभी जोड़ी में पड़ गई थी बीच में कि जान कम कोद्रा था अपतेज हो गई ह अच्छा कल आए दे आलू कलाई लाए दे आज ही लाए आज ही लाए हो इनकालू साड़े छे सो रुपए परती कुंटल के वाउ से काटा वगर आ चुका है तो लगने जा रही है बस देखिए वाई हमारे प्यारे किसान जातियों इदर टाली लगी है पीली मटी का मोटा आज वाई काफी अच्छा देखो वाई कलर देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आए और साइद बहुत अच्छा आज है एक अगालू का साइद अच्छा है और इसके नदर कोई चटके अटके की आगोगिया की जादा शिकाइद इसके अंदर नहीं है कि इदर हमारे साथ किसान है लेंगे इनसे कुछ जानकरी किस गाउं से हो भी है किस गाउं से हो मैली मैले इसे का इटारी लाए आज दो इटारी लिया है क्या वाविको छे साइक्यासी रुपया देखे वाई इनका अलू आप छे सोची 250 रुपए परति कुंठल के बाऊ से भाई अच्छे साइज का अलू खाई ये चेसो एक्यासी रुपए पर्ति कुंटल देखिए वाई हमारे पहले किसान जाते हो इधर मोटी मटी का मोटा आलू तुल रहा है वाई आलू का साइज बहुत अच्छा है और अब बात करते हैं किसान से लेते हैं कुछ इन से जानगारी किस गाउं अब कनुपटी है तो टाली लाएते हैं किस रेट बिका आज च्छेसर रुपीया पर्ति कुंटल गया वाउसे बिका आलू कल लाएते कल किस रेट बिका था रहा कल किस रेट बिका था आलू तुम्हारा अलु क्यारेट विगाता है तुम्हारा अलु क्यारेट विगाता है और देखे भाई जो है लाल पोगराज भर दिया जा रहा है यानि की बिक्ट्यूगा है साइद अच्छा है एक घेर यह था और एक बांद की तरहें मोड़ा लेकिना था यह है वारी जान लेंगे लोगों से कुछ जानगारी है आपका दालू है हमें फूट फिजा लेंजे है अजए किजा दो मिनिट की वाद है किस गाहों से आप लोग लोग तो कहा पैकेट लेया तैंद लाल के लाल के दो सोचालेश किसबाव विका आपका आलू यह लाल आलू यह पांट पांसो ग्यारा रुपए पर्ति पैकेट के वाँ हो सुना है पूरी टालिया जो है खुली आलो की लगी हुई है कोई भी पैकेट वाला आलो यह दर नहीं है अब आपको दिखाता हूं इधर भी इस साइड में जितने भी ठेड लगे हैं सब खुले के लगे हैं और मैं आपको दिखाता हूं इधर पीली मटी का बढ़िया आलो जो है भरा जा रहा है बाई परी परी भरी चुका है हल्दी जैसे रंग का आलो है यह दिए अधर किसान हैं लेंगे अच्छा तुम हो इधर रहा है तुम आए पिसमें खुला मतादें इना अपना शशी कंद सषी कांद्जी लाए दे आज़ है कितनी ट्राली ले आए यह थाराई आज़ एक ट्राली मात्र और आपके गाउं कियां इस अधर अच्छे तो आपका या आलो किस रेट बिखा लूँ आज ए आपको 711 रॉपए प्रतिक उंडल के वाउसे आज बिक्टे आए आपके ओपर भी अपको नजर आई आए कि अबी कोई विक्यक है अब बुचाहें लिए 2 पिता आए अच्छा आपकीया है लेकिन आपकी असपाथ 6805 स्टीके इडिके थे अच्छा अदर बिकितान आप वहीं से ते अच्छाहें जे शल्टालिया थैंढ़िया आप यहीं से मेले इसे अच्छाहें आलू लाए त्याज का आपका 685 भी का इसी करल का था अच्छा 685 रुपए पट्टी कुंटल गवाऊ से धन्यवाद विया किसान साधियों मिस्मा है जगवीर सिंग्षी की आलू अरत पर और इदर हमारे साथ कुछ किसान है काफी जादा किसान है आप लोग किस गाउं से गाउं पट्टी खुट से सभी लोग किसान तो सबकी टालिया आज भी गई आलू की सबकी भी किस तरीके से क्यारट भी की आलू आपका अब का साथ सो एक से साड़े छेसा रुपए देखती भी कि यह देखो भाई यह मैं आपको दिखाता हूं सास्सो एक रुपए पीली मट्टी का मोट अर यह वाला यह देखो दोड़ा मीडियम है उससे यह भी गाचेसों इकतर रुपए वीडियो बनवाओ पहले उसके बाद बात करो लेकिन इस भाव में भी किसान का आसू नहीं पुच रहा है यह पिगर आओ छेसो एकत्तर रुपिया यह एक्यासी रुपिया सास्सो एक रुपिया खान वालों समझीए कि किसान के दाम सीथे हो रहा हैं लेकिन किसान के दाम हैं सीदे हो रहा है इस समय हर खेड में हर खेड में हानी हो रही है सीधी सीधी परचा बनता आरती का तब जानकारी मिलती अरे जाक्रेद में लों घाट वी गो तो आप लोगा च्छेसो एगत्तर एक्यासी और साथ सो एक रुपए देख बुगे आलू आप यहां परे आलू क्या एवरेज आया साथ सो एक वाले काउन है किसान साथ सो एक वाले क्या तुम्हारा एवरेज क्या आया अलू पेज़ वाले का अच्छा काफी कम निकला थीक धन्यवाद विया देखें अपारी भाईयों इदर की लैंड के अंदर आप देख सकते हैं हर ट्राली में खुला आलू है और अब पैकट वाले आलू इस लैंड में आने बंद से हो गए हैं हर तरह आप देखेंगे खुली टालियां और इधर जो है मैं आपको दिखाता हूँ नंबर एक क्वाल्टी बढ़िया सुपर क्वाल्टी पीरी मट्टी का हल्दी जैसे रंग कालू है एक ये टाली है मैं आपको दिखाता हूँ जो की बिक चुकी है इधर हमारे साथ आरती माहदा है और कुछ किसान भी है आउपर आजा उपर आजा उपर आजा उपर आजा राम लड़ेते जी हैं भीया नमस्कार भीया किसान भी है आम दनीक कल से कोड़ी कीज मागम दे रही है आज तबास हो मोटर लोगी है तो कल भी ठीक तो तो पर नीचे उती तो अंदाजा नहीं लग पाता है और खुला अलू अब जो आ रहा है जी अभी तक पाकेट आ रहा तो मंडी जो है खाली खाली लग रही थी आज बरी लग क्योंकि टालियां जो खुला आने लगी है तो उसके वज़े से जंगा बहुत जादा घर जाती है कि और टाली खड़ी रहती है और आलू नीचे जमीन पर रहता है तो उसमें जो है पैकेट में कम जगहां में जादा पैकेट लग जाते हैं आज किस तरीके से बिक्राएं आ सकता बिक गई हो लेकिन अभी मैं मंडी गुमा लेकिन 721 वाला दुबाओ कहीं नहीं मिला मुझे 711 तो फिलाल जरूर मिली लेकिन 721 नहीं अच्छ यह वाला 621 बहुत आलू भी किया आज चेसो एक्यासी एकसट में कापी आलू भी किया बहुत जादा बहुत जादा अभी लेके से जादा आलू भी किया तो आज आपने 721 रुपए पर्ति कुंटल के बहुत से बेचा लिए यह दोनों टाली हैं बेची हैं आपने याली हैं यह मैंने भी दिखाया था फोटो तो आली वाली कैसी है कल के बेक्षाइब बहुत दिक्कत नहीं जाचा आप भी आमदनी अगर इसी तरीके जाती रहे आमदनी नहाबड़े और लिवाली अच्छी बनी रहे तो भाव किसान को इस तरीके से मिलना शुरू हो जाएंगे अब क्या लगणा कल बजार चलेगा रहे कर जी बजार चलता रहे अच्छा अमदनी बढ़ जाए तो डाउन हो जाएगे बस आमदनी नहीं बढ़े किसान आरा है आमसे लेकर आए जल्द बाजी ना करे किसान के अलुब भाव अच्छे थोड़ा चुदर गया चलो आले टालि ल बहुत नदर आ रहा है तो मैं दिखा रहा हूं पर लिए पारी विए डियाओं सीधा त्राली की खुली त्राली की तरह आता है और सौधा करता है जहां पैगी लगा था उसकी तरफ जाता भी नहीं है आप आरे यह बाता उदर किस गाउं से वह भी यहां आकल गंच अच्छा आपका किस भाव भी कालू आज साथ सो एकीस रुपए परती कुंटल के भाव से इधर भी किसान है आप लोग कहां से भी या मेरपूर से किस डेट बिकी टाली आपकी आपकी 691 रुपए आपकी 691 रुपए जा लगी है अच्छ चेस सो एक आणवे तो उस तरह और कुछ भी का साथ सो एक सास सो ग्यारु पर में कुछ भी की टाली यहीं भी की है किसान सातियों वेपारी भाईयों आए मिलते है सतंदर गुपता पताँजा वाले आलु आर्टी सातर पुमंटी फरकावाद भाईया नमस्कार नमस्कार तो गुपता जी आज आमने नहीं कितनी आ जाएगी लगवा लगवा जाएगी एक सो पचीस मोटर के आस पास एक सो से कल जैसी है किस्टे कुछ फीस मालोव कुछ है जाधाय था सपांच मोटर की आम नहीं कल से जाधा यहां मालोव लीवारी आज कैसी है करके बेख भुप है को पढ़िया कहां से कहां तक आज आलू भी बिके आज मन्डी के अंज मन्डी मैं आलू आज 631 से लेकर जी 20 रुपए पर कुंटल वाके वहां हमने नहीं बेचिए आप किया नहीं हमने बेचिए साथ 641 जी और 671 हमारे तोड़े काली मिट्टी के हैं मीडिया मालू कि अपने तीर 11 टाली है सब 641 और 671 बहुत अच्छी शूपर क्वालिटी की आलू साथ सो की ऊपर तक विखें आजांगा जादा तर टालीए है एकटर एक्यासी के बहुंसे जादा तर्वी कियेंगी और हलके आलू जो है साड़े छे सो क्यास पासिबिए हाँ यह देखियो मीडियम साइज आलू है इस तरीके से इसके अंदर यह साइज बहुत जादा है यह गुल्दा जादा लगा हुआ है यह किस रेट्पिका यह यह मीडियम है घूर फिलाल खीक है मीडियम आलू स्थिक जाद भीरांगे मटियार मट्यार मट्पी सब्सक्राइब तैसको यह अधक यह जाती यवर्टिक अंदर यह भी एक तालिस भी का है यह भी मीडिया मालू है काली मट्टी का यह मोटा अच्छा अच्छा यह गत्तर भी कहा है यह इस अपनी है अच्छा यह सब किसान का अपना पैकट बच जाता है आज साथ सो एकीज रुपए भाव तक आलू बिगें हैं अब किसान इसको देखके आलू अपना खोदेगा और आमदनी बढ़ेगी और भाव फिर नीचे हो सकता है तो किसान यह गलती ना करें जल्दबाजी में आलू को ना खोदें क्यों गुपता जी मैंने बाद सही कही ना बिल्कुल सही है किसान आराम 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 को जल्दबाजी किसान तो जादा सत्ता हो जाएगा किसान तो लाएं दीरे दीरे करके अपना खोदे दीमे दीमे करके कोदे अगली वजल के लिए जल्दबाजी किसान कुछ कर लेते हैं उनको वी उनके आगे भी मजबूरियां होती है कि आलू अटा है और फिर ग्यों लगाएं तो उसके वज़े से भी किसान अपने कर लेते हैं किसान नहीं बोएगा तो खाएगा क्या खाएगा क्या ठीक धन्यवाद बहुत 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 धन्यवाद